फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल स्क्रीन ऑफ हो जाती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल की स्क्रीन अगर ऑफ हो जाती है बार बार तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ना ऐप्स का ये ऑप्शन मिलता है, ऐप्स पे टैप करना है। अब देखिए अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन है, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज, स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब देखिए अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये क्लियर कैच, क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना बैक पेज पे जाना है, ठीक है। इसके भी बैक पेज पे जाना है। तो यहाँ पर ये जो एंड्रॉइड सिस्टम था ना, एंड्रॉइड सिस्टम के इसी लाइन में आपको नीचे की साइड ये, अ, सिस्टम यूआई, सिस्टम यूआई का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब देखिए अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ये दो प्रोसेस आपको सबसे पहले कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। नीचे आपको ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को है ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन होगा erase all data factory reset, factory reset पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका नीचे ये पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो कॉल स्क्रीन ऑफ हो जाती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन की डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।